हाई फ्रेंड्स वेलकन चैनल फैक्ट कानिशा तो दोस्तो शुकरवार की दिन पांच रुपए के सिक्के पर लिखे एक आक्षर होगी पैसों की बर्मार जिया दोस्तो दोस्तो इस दुनिया में शाहिदी ऐसा कोई शक्स होगा जिसे पैसा प्यारा नहो वारना हर कोई करोड पती बनने का सपना देखता है जिन में से कुछ लोग का एक खौप पूरा हो पाता है हलाकि कुछ लोग बार-बार कोशिश करते रहते हैं लेकिन बन नहीं पाते जिसके कारण व्यक्ति के जीवन में होने वाले दोश का कारण भी हो सकता है इसके अलावा जिस पर महालक्ष लक्षीमी को प्रसंद्न किया जा सकता है तो दोस्तो आज इस वीडियों में बताएंगे कि करोड़पती बनने के कुछ अच्छु कूपाय और टोटके दोस्तों जिन्हें अपना कर महालक्षेमी की खांस कुर्पा पा जा सकती है तो दोस्तों आईए जानते हैं इस वीडि तो दोस्त नमबर एक मालक्षमी को प्रसंद करने के लिए शुकरवार की रात पाच रुपए का उपाय कर सकते है इसके लिए शुकरवार की रात को अपने मंदिर या पुजा स्थल पर एक चवकी रखे जिस पर कलश ठापित करें दोस्तो अब कलश पर स्वस्तिक का चिन्न बनाए और कलश में पानी भर दे रोजाना इस कलश और मालक्षमी की पूजा करें जीवन से सभी धन से जुड़ी समस्या दूर हो जाएगी तो दोस्तो ये उपाय अवशे करें दोस्तो नमबर दो अगर आप लक्षमी की कुर्पात चाहते है तो इसके लिए पाच का सिक्का ले और उस पर अपने नाम का पहला अक्षर सिंदुर से लिख दे दोस्तो ये तोटका आपको रात के समय करना है इस सिक्के को ले और नाम के पहले अक्षर लिखा हुआ उपरी हिस्से को छत या छत की टंकी पर रख दे दोस्तो इसके बाद अगली सुब स्नान आ आप भी होगा तो दोस्तो अवश्य ध्यान रखे तो दोस्तो नमबर तीन घर के मंदिर में एक कलश में चावल भरकर रख दे इसमें पांच रुपए का सिखा भी डाले और रोजय ना पूजा करने के दोरान कलश की पूजा करे दोस्तो इससे आपकी आर्थिक सिती मजबुत होगी साती मालक्षमे की कुरुपा बरसेगी तो दोस्तो इस तरह आप तीन उपाय में उसे एक भी उपाय करते हैं तो मालक्षमे की कुरुपा बरसेगी यानि की आप जल्दी करणपती बन सकते हैं तो दोस्तो देर की इस बात की यह मालक्षमे क्या उपाय आप जरूर करे तो दोस्तो आपके उडियो कैसा लगा अच्छा लगा हो तो लाइक शेर और कमेंट ज़रूर कीजेगा और कमेंट बॉक्स में जैसरी मालक शेनम अवशे लिखेगा धन्यवाद